Hello everyone, welcome to botany student friends. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Green manure के बारे में, Green manure की prepration, उसकी हिस्ट्री और उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में। तो Green manure हमारे पास जो है वो क्या होती है? Green manures are plant that are grown in order to provide soil cover and to improve the physical, chemical and biological characteristic of soil. तो जो Green manure होते हैं वो प्लांट्स होते हैं, ठीक है। Green manures प्लांट होते हैं जिसको हम जो है ग्रो करते हैं अपनी सॉइल में, ताकि हम जो है अपनी सॉइल की फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल करैक्टरिस्टिक को चेंज कर सकें या फिर इम्प्रूव कर सकें। These crop may be sown independently और in association with other crops. और ये वाली जो क्रॉप्स हैं Green manure वाली, इनको या तो हम अकेले ग्रो करेंगे यानी कि पूरे के पूरे फील्ड में वही, या फिर किसी और क्रॉप के साथ एसोसिएशन करके। अब आता है next preparation. Green manure also refer to as a fertility building crop may be broadly defined as crop growing for benefit of soil. वो क्रॉप जिसको हम ग्रो कर रहे हैं अपनी सॉइल के बेनिफिट के लिए। ज़्यादातर क्रॉप्स को हम जनरली क्यों ग्रो करते हैं? ताकि हमारे को अच्छी यील्ड मिल सके, हमें अच्छी यील्ड मिल सके, इसलिए हम उसे ग्रो करते हैं। लेकिन जो Green manure है हम उसको क्यों ग्रो कर रहे हैं? ताकि हमारी जो सॉइल है वो इम्प्रूव हो सके। The process of raising green manure is called green manuring. जब हम जो है Green manure को बनाएंगे तो उसको क्या बोलते हैं? Green manuring. It is the process of turning of green plants into the soil either by raising them in the same field or plants grown in a different place on the green stage before flowering and incorporated into the soil. अब Green manure सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से हमारा ये है कि Green manure में क्या होता है, ये एक ऐसी प्रोसेस है ग्रीन मैन्योरिंग, जब हम जो है टर्निंग कर देंगे ग्रीन प्लांट को। जब हमारे पास कोई प्लांट है, हम जो है उसमें फ्लावर आने से पहले जब वो ग्रीन स्टेज पे, उस स्टेज पे उसको टर्न करने मतलब उसको काट देते हैं, ठीक है, जनरली। और क्या करते हैं, अपनी जो सॉइल है मतलब कि नीचे ही फेंक देते हैं, अपने जो भी हमारा फील्ड होगा, खेत वगैरह होगा, उसमें नीचे ही उसको फेंक देंगे। उससे क्या होगा, हमारी सॉइल की जो है इम्प्रूवमेंट होगी, ठीक है। Green manuring defined by Peters 1927 as the, the particle of enriching the soil by turning under fresh plant material either in situ or brought from a distance. अब बोले कि पीटर्स ने जो है डिफाइन किया था Green manuring को, उन्होंने भी डेफिनेशन दी इसकी। उन्होंने क्या बोला, Green manure में हम जो है प्रैक्टिस करते हैं इनरिचिंग द सॉइल, सॉइल को जो है रिच बनाने में, मतलब उसमें ज़्यादा न्यूट्रिशन, उसका मॉइस्चर सब कुछ इंक्रीज करने के लिए हम जो है क्या करेंगे, जो भी हमारे फ्रेश प्लांट्स होंगे उनको टर्न करेंगे, उसको काट देंगे, या तो उसी फील्ड में, जैसे हमने किसी फील्ड में ग्रो किया है, किसी फील्ड में ग्रो किया है, इसी फील्ड में उनको कट किया और यहीं पे वो फेंक दिए, ठीक है। या फिर हमने यहाँ पे ग्रो किया, किसी और फील्ड में ग्रो किया और उनको ला के यहाँ रख देंगे, ठीक है। तो हम अलग-अलग प्लेसेस से भी ला सकते हैं या फिर उसी प्लेस पे इन सीटू भी कर सकते हैं।
It is a widely used practice in organic farming to maintain soil organic matter. Green manure is also known as green compost. इसको हम ग्रीन कंपोस्ट भी बोल सकते हैं क्योंकि इसकी जो है कॉस्ट लो होती है, लो कॉस्ट मैन्योर है हमारे पास। So it is also called poor farmer manure. जो पुअर फार्मर है वो भी इसको परचेज कर सकते हैं। History. The concept of green manure is not new in agriculture और हॉर्टिकल्चर। बहुत पुराना ये, न्यू नहीं है। The ancient Roman grew lupins to improve the soil. जो एशियंट रोमन्स होते हैं वो ल्यूपिन्स को ग्रो करते थे। जो ग्रीक थे वो क्या करते थे? Ploughed broad bean back into the soil. Broad beans को जो है वो प्लाउ करते थे सॉइल में। चाइनीज जो है ग्रास और वीड्स को यूज करते थे। Early American called it fallow cycle. Before the industrial evolution, the first promoter of green manure were gentleman farmer like Charles Townshend in Britain and or the Mennonite tenants on large estates. ठीक है, तो हमारे पास दो जो हैं जेंटलमैन फार्मर, जो एक चार्ल्स टाउनिस्ट और ब्रिटेन में, और दूसरे हमारे पास मोनिटाई Mennonite tenant on large estate. अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंस या फिर एडवांटेजेस ऑफ Green manure के बारे में। The green manure provide multiple advantages to the grower which can broadly be group है। सबसे पहले avoid bare soil. Green manure जो है कवर कर लेती है सॉइल को पूरे के पूरे को, ताकि जो उसमें से न्यूट्रिएंट है वो लीक ना हो सके, इरोजन ना हो सके और सॉइल कॉम्पैक्शन भी ना हो सके। अब उसने पूरे के पूरे से फील्ड है पूरे के पूरे को कंप्लीट कर लिया तो वो कुछ भी नहीं हो पाएगा, मतलब कि कोई भी जो न्यूट्रिएंट है लीकेज या इरोजन वगैरह नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट है वीड कंट्रोल। जो वेयर सॉइल होती है हमारे पास वो become completely overgrown with weeds which can be difficult to remove. जो वेयर सॉइल होती है वो जल्दी से वीड्स में, वीड्स जो है उसके ऊपर फैल जाते हैं, ठीक है, तो इनको रिमूव करना डिफिकल्ट होता है। तो जो Green manure है वो कवर कर लेती है ग्राउंड को अच्छे से और कंट्रोल करती है वीड ग्रोवन को कि उस पर जो वीड्स हैं वो ना ग्रो हो सके, ठीक है। उसके बाद nitrogen fixation. Roots of leguminous crop are capable of trapping residual nitrogen in the soil and fix atmosphere nitrogen. जो नाइट्रोजन फिक्सेशन वाली जिनमें लेग्यूमिनस जो रूट्स होती हैं लेग्यूमिनस क्रॉप्स की, उनमें जो है क्या होती है, कैपेसिटी होती है नाइट्रोजन फिक्स करने की, ठीक है। Soil erosion, crop help in holding the soil in place, reduce clustering and protect soil against erosion due to wind और रेन। रेन और विंड से जो सॉइल इरोजन होता है उसको भी ये बचाता है, सॉइल स्ट्रक्चर को मेंटेन करता है। More air into the soil, ज़्यादा से ज़्यादा एयर जो है सॉइल में जाती है, इंक्रीज करता है water holding capacity of soil और रिड्यूस करता है इसका इवेपोरेशन हमारी सॉइल का, so that moisture stress is less during drought. Next है reduce the need for agriculture so for artificial fertilization. अब जो है Green manure से हम जो आर्टिफिशियल फर्टिलाइजर को यूज़ करें वो उनकी भी नीड जो है वो डिक्रीज हो रही है, रिड्यूस हो रही है, कम होगी बिल्कुल।
Use of green manure reduce the need of artificial fertilizers, cost and the soil also remain undamaged. ठीक है, तो ये था हमारे पास इंपॉर्टेंस या एडवांटेजेस ऑफ Greenmanure. इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है इंपॉर्टेंस यानी कि एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज ऑफ Greenmanure देखेंगे और उससे नेक्स्ट में हम देखेंगे टाइप ऑफ Greenmanure. तो इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.